तो आपको सारे वीडियो के लिंक्स सही समय पर मिलता रहें तो मैं आपके लिए के लिटेस्ट इंफॉर्मेशन एक लिटेस्ट जोब आई हुए जिसका लिंक यहां पर अबलेबल है और सायन्टिस्ट ऑच्याका के लिए पर अबलेबल फिसकान को के लिए और ऐकलिक्स का लिए तो पीडियकेस्ट उप तो पीडियाफ यांप nellेबल है देटिल एडविटाइजमेंट पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जाएंगे तो सारे स्लाइट बनी हुई है, स्लाइट के अंदर आपकी सारे जानकारी दी है, कौन सी रिपार्टमेंट है, कैसा क्या काम है, वो सारा कुछ दिया हुआ है, तो पोस्ट आपके यहाँ पर दो अब लेवल है, जो कि पहली आपकी साइन्टिश भी क की 21 है, वो भी सी की 77 है, और EWS 28 है, और फिजिकल हैंडिकेंट की रिजर्फ सीट है, जो की 12 है, उसके अदर आपकी सेकंड पोस्ट है, साइन्टिविक टेक्निकल असिस्टेंट ए, गुरूब बी की पोस्ट है, SOT टेक्निकल लेवल 6 है, इसमें आपकी जो साइदली होगी, 35,400 से 1,12,400 के आसपा, सेली तो काफी अच्छी पोस्ट है, अच्छी काशी सेली है, अब इसमें जरूब अपलाई करें, जिनके पास ये कॉलिफिकेशन अब लेवल है, 207 वेकंसी है, काफी ज़्यादा मात्रा में इतनी वेकंसी इस वार आपकी आई है, इसमें 86 जनरल की ह है, 31 SC की है, HD की 15 है, OBC की 55 है, और EWS की 20 वेकंसी है, और 9 वेकंसी आपकी है, डिजर पी डेवल डी और होर रिजेंटर, रिजर्वेशन की, इस इलिजिविल्टी के टेरिका देखते हैं, और नमबर आप पोस्ट जो है, वो यहाँ पर बाल घट भी सकती है, डिपेंडिंग IT, CS से किया हो, उसके लिए अपलाई का सकते है, बैटलर आप टेकनलोजी हो, डिपार्टमेंट आप एलेक्टोनिक से हो, तब भी अपलाई का सकते हैं, कंप्यूटर से भी लेवल किया हो, तो भी अपलाई का सकते हैं, associate member of institute of engineering से हो, graduate institute of electronic communication engineering से हो, master degree हो, MSC हो, आपके पास CSIT से, master या electronics हो, master degree in computer application हो, master degree in engineering हो, ME हो, mtech हो, और master degree in philosophy हो, M field भी हो, तो भी आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं, तो तमाम यहां पर call of education आपके अब लेवल हैं, जो भी आपके पास हो, आप आख बन करके form को जरूब अपलाई करें, field, single और in combination along with only, तो इसमें जो कौन कौन से field लोग के लोग अपलाई कर सकते हैं, तो electronic है, यहां पर electronic and communication है, computer science है, पिछली बार ऐसा नहीं था, इस वार आपको काफी department मिले हैं, क्योंकि हमेशा क्या होता, IT की चेथ में, आपके IT और CS या फी electronic की department है, इसमें इस वार काफी department को involve किया गया, जिसे communication है, computer networking है, security है, computer application है, computer system, system, software system, information technology, तो यह कोई भी traits हो आपके पास, जिन subjects के नाम लिएगा, अगन के पास आपने किया हुआ है, तो आप इस पोस के लिए apply कर रखते हैं, सेकेंड आपकी scientific technical system है, इसमें इसमें आपका MSC है, MSC, BE, BTEC है, in any combination, जो आपका दियागा, symbol, single subject के साथ, electronic, electronic and telecommunication, computer science, computer networking, security ह information technology और informatics, किसी से भी आप apply कर सकते हैं, जो कि आपका complete हो जाएंची, 26, 23, 2020 से पहले आपका ही जो है, सारी degree आपके पास होनी चाहिए, तब ही apply कर सकते है, experience, no experience requirement, इससे अच्छी और पर बात होने सकती है, कि आपका experience इसमें नहीं मांगा गया है, और यहाँ पे आपकी age बग data है, वहाँ के उनके लिए 35 है, no creamy layer यहाँ पर होना चाहिए, बाकिए यहाँ पर दिया गया, कुछ shoot आपको मिलेगी, वह आप दी गई है, और place of posting आपकी दिया सकते है, the person selected में भी post anywhere in India, तो यहाँ पर कोई particular location नहीं, लेकिन की website आपकी कालिकत की है, तो यहाँ पर जो लिग application detail यहाँ पर करनी है, उसका payment आपको करनी है, यह आपका दिया candidate online apply के लिए, आपको इस website पर जाना पड़ेगा, तो यहाँ पर जाएं और form जब आपको open होगा, तो इसको भरें, अभी form, how to apply यहाँ पर दिया गया है, सारा चीज़ यहाँ पर दीगे, इसको आपन देखेंग गई है, तो आपका, जो है, reject कर दिये जाएगा, उससे पहले आपको सारा कुछ करना है, तो credit card, debit card कुछ भी उससे आप payment कर सकते हैं, इसके photo लगानी है, STST का DVD वो आपका जो है, का certificate वो लगा है, PWD का वो लगा है, इस सारा चीज़ आपको लगानी है, तीन MB के format होना application fees देख ले, general के लिए आपकी 800 रुपए है, और STST women के लिए यहाँ पे nil दिया, यानि कि कोई fees ने लगेगी, तो इस से चीज़ और कोई बात हो इन सकती है, general और other cash के लिए आपकी 800 रुपए लगेगी fees और बागी सब के लिए free है, तो बिल्कुल form बरते हैं, अगर आपक कोई डिगरी हो इस परकार की selection process यहाँ पे दिया गया है, selection दिन में तो return examination and interview होगा आपका scientist B में, और इसमें जो होगा scientist इसमें खाली आपका होगा, exam होगा, scientist technical A में, एक में आपका interview भी होगा, एक में interview नहीं होगा, तिन घंटे का आपका examination होगा, 120 question आएंगे आपके, 42 question और छूट बगरा कुछ नहीं, verification document आपको होने interview के समय, sorted listed candidate जो होगे, उनको message के through interview call के लिए बुला जाएगा NLT में, तो इतना आपको है against, अगर आपको कुछ करना है उसके खिलाब तो यहाँ पर आपका दिया गया है, important information है, यहाँ पर seriency, variation है, वो सारा चीज यहाँ आप आपको दिया गया है, इसको देख सकते हैं, तो आप चलते हैं, इसको apply करने का process देखते हैं, syllabus यहाँ पर दिया गया है, इसको भी आप जिरूद देख लें, syllabus किस पर कार का है, तो आपको काफी help मिलेगी, देख लेते हैं, क्या syllabus आपको दिया गया होगा, हाँ, तो syllabus भी पे अब लेबल है इसको जिरो डाउनलोड कर लें तीन घंटे का आपका 120 कोस्टन्स है जिसमें आपको लॉजकल रीजिनिंग ए अनर्टिकल रीजिनिंग है और कॉंटिटिटिव है और जनल एप्टिटूड है जो कि आपका 35 परसेंट का है और 65 परसेंट में आपका करें आपका सरेवा साफ का सेंट वहीं इससे में है तो इसकी मैं बना दूंगा जो भी त्यारी करते हैं वह मुझ्त से और एक्टेश्ट की फार्मला यहां पर दिया गया जो कि प्रफार्मा आपको लगाना है फो तो किस पकार लगानी वह यहां पर दी गई इसको देख ले इस पकार की फोटो और सिंगेट्र दोनों साथ में लेगेगी तो सिंपल सा प्रोसेस है अभी जो लिंक है वह इस टेक्निकल भी का यहां पर लिंक एक्टिवेट होगा अपलाई करने का तब आप इसको अपलाई कर दखते हैं तो वीडियो अच्छे लोग लाइक करें शेयर करें और जिनकी भी लोग के पास क्वालिफिकेशन है वो जरूर अपलाई करें अच्छी विकेंसी है वीचि झाल